हेलो इस्टुडेंट्स मैं मनो जिश्रा एसिस्टर्ण प्रफेशर आर्केजी एडिकृस्टन कॉलेज लगते हूँ इस्टुडेंट्स बी एट फर्स्ट सेमेस्टर के फर्स्ट पेपर के डिजिटल क्लासिस के क्रम में हम लोग आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट टॉपिक को आज शुरू करते हैं जो जिसका नाम है अंतराश्टियता या इंटरनेशनिज्जम इस अंतराश्टियता के टॉपिक को हम भर्तमान परपेक्ष में अगर देखें तो यह टॉपिक अपने आप में पूरे संसार को एक घर के रूप में बनाने का सीख देता है इस क्रम में हम देखें कि अंतराश्टियता हमारे बस्धर्व कुटमबकम के उस सूत्र को चर्दार्थ करता है जिसके माध्यम से हम यह जहने का प्रयाज करते हैं कि वास्तों में पूरा संसार एक परिवार है मानो विकार से हमारा लक्ष होना चाहिए वास्तों में सिख्छा जिसे आधार भूत रूप में लेकर आगे बढ़ती है तो आईए हम लोग आज इस टापिक को आगे बढ़ाते हैं सबसे पहले हम लोग विक्याट क्यों इसकी मीनिम के बारे में इसका अर्थ के बारे में समझेंगे What is the meaning of internationalism? हम कह सकते हैं कि internationalism is the enlargement of democratic values and democratic system and whole world जैसे हम बात करते हैं कि संसार में बिश्टू के जयातर देश आज प्रजातांत्रिक सासन पढ़ाली को अपना रहे हैं प्रजातांत्रिक शासल प्राली अपनानी कात्रा ये होता है कि वो देश अपने समाज में प्रजातांत्रिक मूल्यों का आवगाहन करना चाहिए ये प्रजातांत्रिक मूल्य आप अच्छे से जानते हैं कौन-कौन से होते हैं जो हमारे मूर अधिकारों में ब्यक्त किये गए हैं जैसे प्रजातान्तरिक मुलियों में समान्ता, स्वतंत्ता, न्याए, बंधुता, आट, इन प्रजातान्तरिक मुलियों को अपने समाज में बिश्व के ज़्यादा तरदेश व्योवस्थित करके उसको अपनाने के लिए आगे बढ़ रहे हैं इसलिए प्रजातांत्रिक शासन पराली को अच्छा माना देदा है और इसी के परपेच में हम कह सकते हैं कि मानों का उठान होता है और जब सारे देश इस पराली में रख हो जाते हैं तो इस तरह के मूल्यों का अवगाहन करना सिख्छा को का एक कारे बन जाता है जिसे हम अंतर राश्टी जीटा कह सकते हैं दूसरे पॉइंट में हम लोग देखते हैं इतर रेफर्स इंटरनेशनल अंडर्स्टैंडिंग एंड फ्रेटेनेटी फॉर्ड़ हुमेनेटी एबाउट पॉर्ड हम कह सकते हैं कि यह अंतर राश्टी समझ बिख्षित करने का कारे करता है सिख्षा जब अंतर राश्टी समझ को बिख्षित करते हुए लोगों को मानवता और भाईचारी की सीख दे तो संसार में यह एक अनोखा रूप निखर के आता है कि सब लोग सर्वेभोंती सुखन, सर्वेशंत निरामया की उस सूत्र पर आगे बढ़ रहे होते हैं कि जो सिख्षा का मूल लख्ष होता है इस क्रम में हम लोग कह सकते हैं कि सिख्षा जब्यक्ति को उसके अंदर मानवता भाईचारे की सीख देते हुए उनके साथ समानता, न्याय, बंधुता और सुत्रता की मूल्यों को उशित करता है तब उशित रूप में हम कह सकते हैं कि आज अंतरास्टी इता का जो एक रूप निखर के सामें आये, वह जर्दात होता है सिख्षा आएए हम लोग स्क्रम में आगे बढ़ते हैं तो हम कह सकते हैं इसकी परिभासा क्या हो सकती है, वास्तों में स्टुड़न्स अंतराश्टियता की कई परिभाशाएं हैं बट हम सूप शुम्रूप में एक परिभाशा का उल्ली किया करें तो according to Goldsmith Mohoday के नुशार अंतराश्टियता, internationalism is a feeling of that the individual is not only a member of his state but citizen of the world Goldsmith Mohoday के नुशार हम कहें कि अंतराश्टियता वह भावना है जो व्यक्ति को किसी एक राज्य या किसी एक देश के क्रम में सीमित करके नहीं रखता बलकि उसे विश्वनागरिक बनाने के लिए कारे करता है विश्वनागरिकता का उसके अंदर समझ डेबलक हो जाए वह अबिश्वनागरिक बनने के कर्म में तो अंतराश्टियता इस करम में परिभासा के रूपे दिया गया आए हम लोग नेक्स पॉइंट में देखते हैं कि वाट इस अबज़क्ति वाओ एजूकेशन फॉर इंटरनेस्टियता इसके कौन कौन से उदेश हैं अंतराश्टियता और शिच्छा का उदेशों के साथ जूर करिया कैसे आए है तो according to the UNESCO UNESCO के अनुसार अंतराश्टियता का विचार इन उदेश्चों के करम में आविवठता है to give knowledge for important matter and to live devoted लोगों को प्रमुख प्रमुख बातों प्रमुख बातों जो भी संसार के प्रमुख मुद्दे हैं उनको समझने के लिए और लोगों को सारे देश को सारे देश में सारे लोगों को सभी प्रजातियों को सभी धर्मिवाने वाले लोगों को एक साथ रहके रहने और एक साथ आगे बढ़ने की सीख देता है इस उदेश के साथ इंटरनेशन्जम का विचार आगे बढ़ता है दुश्रा उदेश हम कहें तो गीब नौलेज आप वैलूस एंड इंस्पिरेशन्स विद तेयर हैविटेट्स आप दिपरेंट कल्चर्स आप दबढ़ता है यह विभिन संस्कृतियों और उनके आवासों तहां उनके परित होने वाले उन मुल्यों के साथ जोड़कर आगे बढ़ने की क्रेड़ा देता है यहां अंतराश्टियता का विचार लोगों को अपने आवासी छेतर में अपनी संस्कितियों के एसी मिलेशन के साथ आगे बढ़ने की सीख देता है इसका अगला उद्येश है to give the training to students for research of similar welfare elements of different cultures यहां अंतराश्टियता की विचार की माध्यम से हम विध्यार्थियों को सीख देने का प्रयाज करते हैं उनको उस उस प्रषिफचर देने का विचार देते हैं कि कैसे वो नए समानपरक बातों को तुभिन संस्कितियों से ढूड़ें जिनके माध्यम से उन लोगों में एकिकरन का भाव आए उन लोगों में एक साथ मिल कर रहने और सहज प्रवित्ती में विकाश करने का विचार सामने आए तो ऐसी खोजपून प्रवित्ती के लिए यह आवश्यक होता है इस क्रम में हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं स्टुडेंट कि यह कहता है कि अन्तराष्टियता का विचार सीधे तवर पर बच्चों को सक्री रूप में समाज के काजियों में भाग लेने के जोपलता है समाज को एक स्वस्थपूर्ण समाज बनाने के के लिए आगी भागता है कि लोगों में जब अन्तराष्टियता का विचार आएगा तो विश्व में कहीं भी अच्छे विचारों को एक मंच मिलेगा और वो अच्छे विचार लोग देखेंगे, समझेंगे, जानेंगे और खुद को प्रित होंगे और उस प्रेणा के सुरूर हम आगे बढ़ने का प्रयास करें और उस आगे बढ़ने की क्रम को लोगों में आपश में सहयोग पौन धंग से आगे बढ़ने की प्रयादा देखें जिससे लोग सहज लोग में समाज में समंझित होकर एक दूसरे के साथ आगे बढ़ सकें नेक्स्ट विच्छे की क्रम हमें लोग देख रहे हैं तो डेबलापे सेंस आफ एक्कोल अंडर्स्टेंडिंग ऑफ आल कल्चर्स नेसलिजम एंड रेसेश यह अंताराश्टीता का विचार बिद्यातियों या बिद्यातियों के अंदर एक समान परक समझ प्रदर्शित करता है उनको अंदर समान समझ डिवलेप परता है जिससे वो सभी संस्कितियों में सभी रास्टों में और रेसेश सभी निजातियों के क्रम में सहत रूप में आदि बढ़ता है जिससे वो इन समस्कितियों, राश्ट्री, सीमा रेखाओं और जातियों के बंधन इन सबसे उपर उठके सोचने के लिए उसके अंदर समस्थ डिवलप्ट हो पारे तो इस उद्देश से भी अंताराश्टियता का विचार या सिच्छा में आवस्थे हैं अगला हम लाश्ट में इसका अब्जेक्टियों देखते हैं, शिच्छन सुट बी टॉट नाट टू गिव इंपॉर्टेंस टू दियर ओन कल्चर, कल्चरल अन लिशनल सिंटियों यहां विध्यार्थियों को केवल अपने संस्कृतियों और अपने ही देश के ब्योस्था सीमित हो जाने के विचार को वह रोपता है, कि वह कहता है कि केवल अपने तक ही सीमित नहीं रहना है, हमें अन्य संस्कितियों के बारे में, अन्य देश के कारिपणाली के बारे में भी समझना है, जानना है और लोग कैसे रहके अपने आपको आगे बढ़ा रहे हैं, तो हम एक उद्देश के क्रम में ये भी लेके चलते हैं कि हम पिद्ध्यात्यों का जो उनका sentiment limited हो जाता है उस limited sentiment को अंतराश्टीता का विचार open करता है इस क्रम में हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि need for improving internationalism क्या क्या बाते आवश्चित हैं कि जिससे हम अंतराश्टीता की विचार को आगे लेखते हैं तो सबसे पहले human welfare impossible by mere nationality हम कह सकते हैं कि केवल राश्टीता की विचार से ही मानों का कल्यान नहीं हो सकता इसलिए अंतराश्टीता का विचार आवश्चित करें केवल हम सीनित राश्टीता की सोच से मानों कल्यान नहीं कर सकते हैं यह जो विचार है इसके लिए हमें अंतराश्टीता का विचार प्रमुख रूप में शिच्छा के रूप में लिखे आना पर दूसरे क्रम में हम दोग दिखते हैं for the development scientific technology आज हम कर सकते हैं कि विश्ट टक्नीकी की क्रम में पूरा संसार एक दिखाई देता है वो विचार scientific technology की मदद से एकिकरन का भाव दिखाई है इसलिए जो आज टक्नीकी को अपनाने में हम एकिकरन का भाव प्रदर्शित करते हैं वही भाव हम मानों मूल्यों या मानों परक्विश्यों के भी अध्यान में अगर एक जुटता दिखाएं एक एकिकरन का भाव प्रदर्शित करें तो हम कह सकते हैं कि अंतराष्टीता की समझ आउश्यों आगल के क्रम हम दोखते हैं mutual dependence of nations यहां राष्टों का आपसी आपसी एक दूसरे पर निर्भ़ता का भाव पर दर्शिक रहता है अंतराष्टीता इसलिए भी आउश्यों तो प्रोटेक्ट दट इंडिपेंडेंट इग्जिस्टनस आउप नेसा है हम कह सकते हैं कि देशों का जो इंडिपेंडेंटेंट एग्जिस्ट या अलग लेक्षोतन अस्तित अपना बनाई रखे हैं उनको हम संभालने जैसे उनकी अस्तित को बनाई रखने की बात करते हैं यह हम अंतराश्टिता के बिचार से जोड़ जाएंगे तो अंतराश्टिता मन्त पे हमारा एक सम्मान होगा और हम अपने अस्तित को बना सकेंगे और कोई हमारे अस्तित को मिटा नहीं सकता तो हम कह सकते हैं कि स्वतंत्र अस्तित्त को सभालने और स्वतंत्र अस्तित्त को बनाए रखने के लिए राष्टों का अंतरास्तिता का बिचार आवश्यक है इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि कौन-कौन सी अर्शी बाते हैं जे और आवश्यक हैं अंतरास्तिता के बिचार को आगे बढ़ाने आए हम लोग मेजर साफ इंटर्नेशनलिजन डेवलप्मेंट की बाते हैं ये कौन-कौन से उपाय है जो अंतर राश्तिलिता की विचार को आगे बढ़ाते हैं, अंतर राश्तिलिता की विचार को बिक्षिक करते हैं सबसे पहले हम लोग देखेंगे एक Purpose in Education Objective हमें इस विचार को अपने सिख्छा के उद्देश्यों में दखना है दूशा है Educational Curriculum Improvement हम अपने सैच्छिक पार्ठिक्रम को नमीनी करेंगे इंप्रूब करेंगे और उस इंप्रूब्मेंट में हम अंतराष्टिता के विचार क अंतराष्टिता के भाव को जोड़ेंगे जिससे विच्टिमें अंतराष्टि सूज़ डेवलप्रोस है डेली Group Meeting Program प्रत्येक दिन ग्रूप मीटिंग हो चाहे वो धार्मिक Group Meeting Meeting हो चाहे समाजिक हो हम Group Meeting करते जहें हैं जिससे सभी धर्मों, सभी जात्मों और सभी रास्ट् बराबर का दर्जा मिलें जैसे हम कहते हैं जी सेबन, जी टॉन्टी और संखाई, ओपेक यह सर्व गर्रूप के सहारे, निरगुट आंडोन अंग सहारे, यहां हम इकट्थे होते हैं देश और उंको बराबर का दर्जा मिलता है और वो मीटिंग करते हैं तो उन मीटिंग के माध्यम से उनमें एक जुट्टा का भाव आता है, यह अंतराष्टी जुट्टा का भाव आती परता है, इसी क्रम्भ हम लोग कह सकते हैं, International Days and International Leaders' Speech, हम अंतराष्टी दिवसों को मनाते हैं, जैसे हम कहें परियावरन दिवस मनाते हैं, हम अंतराष्टी परियावरन दिवस या अंतराष्टी अहिंसा दिवस या हम कह सकते हैं, कि हम लोग बिश्टी के उन दिवसों को मनाते हैं, जो सांती दिवस, हम लोग उन बातों को अपनाते हैं, जो पुरसंसार मनाएं, और जब उन दिवसों को हम मनाते हैं, उन दिवसों क मनाने और अंतर राष्टी नेताओं की स्पीचों को सुनने के करने एक विचार आता है इसे हम कहें कि Nobel Prize पुरस्कार, Nobel Prize पुलिद्दर सम्मान ये सम्मान अंतर राष्टी पुलिद्दर तो पत्रकारता के छेतर में दिया जाना वाला सम्मान है और एक नहीं पुलिद्दर सम्मान है, हम एसिया में कह सकते हैं, एसिया महदीद पे दिया जाना वाला सम्मान तो Nobel Prize पुलिद्दर अंतर राष्टी पुलिद्दर सम्मान है ये सम्माद मिलने का क्रम अंतराश्टी इता की भाव को जगाता है तो ये उपाएं हैं जिनको हम अपना कर अंतराश्टी इता की विचार को आगे बढ़ा सकते हैं International Sports and Cultural Program हम अंतराश्टी खेल के आईजिनों को संस्कितियों के कारिक्रमों को जोड़ कर हम बहुत आशानी से अंतराश्टी इता का भाव डिवलप कर सकते हैं International Exchange of Teachers अंतराश्टी इता को आगे बढ़ाने में कारगर साबित हो शकता है Travel abroad हम अंतराश्टी परेटन को बढ़ावा देके जैसे लोग यहां से सुजलें जाते हैं लोग लंदन जाते हैं लोग अमेरिका या फ्रांस जाते हैं उन महत्पोर अस्थानों को देखने तो इससे अंतराश्टी इता का भाव जगता है इसको भी हमें प्रश्टर देना चाहिए अंकि में हम कहसे कि International Exhibition अंतराश्टी ऐसी प्रदर्शनिया भी गोश्टियों का भी आलजन प्रदर्शनियों का अलजन किया जिससे लोग अंतराश्टी संस्कितियों के बारे में अंतराश्टी कारियों के बारे में जान सकें देख सकें और इस प्रकारूम के अंदर एक भाव डवलप हो पाता है किस चीज का अंतराश्टी ऐता की विछान का तो इसकर में हम लोगों ने आज स्टुजन्स समरी के रूप में कह सकते हैं हम लोगों ने अंतराश्टी इता का अर्थ उसकी डिफिनीशन और उसकी उदेश अब्जेक्टिव्स तथा वो आवश्चेक के हो हैं हमारे समाज में हमारे संसार में उसको बारे में पढ़ हैं और हम लास्ट में ये भी देखें कि हम कौन-कौन से ऐसे उपाय करें जिससे अंतराश्टी इता का विचार आगे बढ़े और डिफिलप हो जिससे विश्व में एक अंतराश्टी इता का विचार बिवस्थित हो सकी थैंक्यो इस्टुदेंस